हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में partition को कैसे डिलीट करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा डिस्क मैनेजमेंट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपके केस में जितना भी हार्ड डिस्क कनेक्टेड होगा यहाँ पे आपको ये सारा हार्ड डिस्क दिख जाएगा। मान लीजिए यदि आपके केस में एक से ज्यादा हार्ड डिस्क कनेक्टेड होगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा डिस्क जीरो, डिस्क वन, ऐसे ही डिस्क टू, थ्री, फोर ऐसे करके दिखेगा जितना भी हार्ड डिस्क कनेक्टेड होगा। इसके बाद आपको क्या करना है, आप जिस भी हार्ड डिस्क के अंदर जो भी partition आपको डिलीट करना है उसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको अपने केस में दिखाता हूँ, मेरे केस में मैं आपको ये partition डिलीट करके दिखाऊंगा। ऐसे ही आपके केस में भी जिस भी partition को आप डिलीट करना चाहते हैं उसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा डिलीट वॉल्यूम, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे ये वार्निंग मैसेज दे देगा, यानी इस partition के अंदर जो भी आपका डाटा होगा वो डिलीट हो जाएगा। यदि उसके अंदर आपका कोई भी डाटा काम का है तो पहले आप उसका बैकअप ले लीजिए, उसके बाद ही इसको डिलीट कीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं यहाँ पे ये डिलीट हो जाएगा। आप देख रहे हैं ये partition डिलीट हो चुका है। तो इस तरह से partition को डिलीट करते हैं। यदि आपको दोबारा क्रिएट करना होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करके न्यू पे जाके दोबारा आप यहाँ से partition क्रिएट कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ पे आप partition क्रिएट कर लीजिएगा तो फिर से यह partition क्रिएट हो जाएगा। अब मान लीजिए आप इस partition को न्यू क्रिएट नहीं करना चाहते, किसी अदर partition के अंदर इसको आप एक्सटेंशन करना चाहते हैं तो आप इसको एक्सटेंशन भी कर सकते हैं। जिस भी partition के साथ आपको एक्सटेंशन करना है उस partition के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक्सटेंशन वॉल्यूम दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं वो partition इसके अंदर ऐड हो जाएगा, यानी वो स्पेस इस partition के अंदर ऐड हो जाएगा, इतना एक्स्ट्रा स्पेस इसके अंदर मिल जाएगा। तो ये चीज भी आप कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.